ते अज्ज अज्ज मैं अपने परिवार च आं मतलब लुंडां दे परिवार च आं। बड़े घट्ट लुंड मिले न ते जेह्ड़े मिले न ओह् अपने आप नूं अखेंदे ही नहीं। ओह् आखदे न जी असां लूथरे बन चुके हैं या ललित बन चुके हैं या आनंद बन चुके हैं।
हाँ कुछ बदलदा फिर।
लेकिन इस परिवार ने भी अपने अपने नाम दे अग्गों अरोड़ा ला रखेआ लेकिन जेल्लै थोह्ड़ा जेहा पुश कीता तां पता लग्गेआ जी लुंड न। श्री प्रभु दयाल लुंड साहब। लुंड साहब राम राम।
राम राम जी।
श्री प्रभु दयाल लुंड साहब, ये शब्द सुनते ही बाबूजी के चेहरे पर रौनक सी आ गई थी, क्योंकि आ, मैंने उनसे पूछा था ना कि बाबूजी कितना टाइम हो गया ਤੁਹਾਨੂੰ किसी ने लुंड साहब को ही नहीं आखा। हमारे ये बाबूजी अब इस दुनिया फानी से चले गए हैं, स्वर्ग लोक को चले गए हैं और इस परिवार को दे गए हैं यादें और मुझे दे गए हैं बेशुमार आशीर्वाद, दुआएं और एहसास करवा के गए हैं कि केशव, इस परिवार को तुमने मेरी यादें देकर एक अनमोल चीज़ भेंट की है। और मैं जब इनसे पहली बार मिलने गया था तो एक दुबला पतला लंबा सा वो एक बुज़ुर्ग जो अपने आप को अरोड़ा कहता था, और जब मैंने उन्हें ऐसे पूछा तो उन्होंने बताया कि असां लुंड हैं, तो बड़ी खुशी हुई थी। और मैंने जब उन्हें बताया, लेकिन जब हमारे भाई साहब राजू जी ने ये बताया कि पिताजी की तबीयत पिछले कई महीनों से ख़राब चल रही है और एडमिट हैं, प्रार्थना कीजिए वो स्वस्थ हों, और हमने सब ने मिलकर प्रार्थना की, लेकिन शायद वक्त को मंजूर नहीं था और बस विधाता ने उनसे सारे कर्म करवा लिए और अपने पास बुला लिया। लेकिन कहीं ना कहीं मैं फिर उसी दायरे में रहकर वही बातें दोहराता हूँ कि हमारे बुज़ुर्ग भले ही चले गए हैं, लेकिन हमारे साथ हैं, ऐसा हमें हमेशा एहसास करवाते रहेंगे, क्योंकि हमारे पास उनकी हंसती बोलती तस्वीर, आवाज़, यादें, मुस्कुराते हुए, पुरानी यादों को ताज़ा करते हुए गमगीन होना और राज्य वाले को याद करना, जड़ा वालों को याद करना और उनका ये बताना कि मैं फरल से थनेसर तक पैदल आया करता था, सब्जियां बेचा करता था।
हमारे बुज़ुर्गों ने जितना स्ट्रगल किया ना, वाकई में हमारी पीढ़ी तो रत्ती भर भी नहीं कर सकती। और शारीरिक तौर पर जितना उन्होंने स्ट्रगल किया है, हम आज डिजिटल दौर में रह रहे हैं तो हम बस दो से दस जल्दी बनाना जानते हैं, चाहते हैं, लेकिन हमारे बुज़ुर्गों ने हमें मेहनत करना सिखाया था, अपने वजूद को बचाना सिखाया था और उसी परंपरा को हमारी बिरादरी कोशिश कर रही है।
ਮਿਲਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ।
हाँ बड़ी मेहनत की बहुत मेहनत की जी। ਸਿਰ ਤੇ ਸਬਜ਼ੀ ਚੁੱਕ ਕੇ ਮੈਂ ਫਲਗੂ ਤੱਕ ਵੇਚਣ ਗਿਆ ਥਾ।
ਫਲਗੂ ਤੱਕ, ਵਾਹ, 50 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਪਿਆ ਇੱਥੋਂ।
ਹਾਂ। ਇੱਥੋਂ ਪੰਜਾਹ ਕੇ ਨਹੀਂ ਡਾਂਟ ਨੇੜੇ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਨਾ।
ਹਾਂ, ਢਾਂਡ ਤੋਂ ਤਾਂ ਨੇੜੇ।
ਡਾਂਟ ਡਾਂਟ ਨਾਲ ਪਿੰਡ ਸੀ ਤੇ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਦੁਕਾਨ ਪਾਈ ਲਈ, ਫੇਰਾ ਚੁੱਕਣਾ, ਫਿਰ ਫਲਗੂ ਚਲਿਆ।
ਹਾਂ,
ਮੈਂ ਬੜੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ।
ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ ਬਾਊ ਜੀ ਸਾਡੀ ਬਿਰਾਦਰੀ ਯਾਦ ਕਰੇਂਦੀ ਏ, ਅੱਗਾ ਵੀ ਕਰੇ ਸੀ, ਤੇ ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਅੱਛੀ ਛੱਤ ਦੇ ਥੱਲੇ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ ਆਪਾਂ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਾਂ ਇੰਜ ਹੀ ਕੀਤਾ ਨਾ, ਦਿੱਤਾ ਹੀ ਆਪਾਂ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲੋਂ ਲਿਆ ਨਹੀਂ। ਤਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਬਾਊ ਜੀ ਸਾਡੀ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਦੇਣ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਿਖਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਮਿਹਨਤ ਕਰੋ, ਮਿਹਨਤ ਤੋਂ ਨਾ ਕਤਰਾਓ, ਤੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ, ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ।
ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ, ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ।
और इसी संदर्भ में हमारे एक और बाबूजी,
तो कम से कम एक एक कनाल तो जगह होगी कम से कम।
अच्छा जी,
वहाँ पर क्या था, ये जो गांव था ये चनाब नदी के किनारे पर था,
हम्म, ठीक है, खाकी,
हाँ बिल्कुल साथ था। तो लोग किश्तियों में जो आते जाते थे, वो किश्ती नहीं गई तो शाम को मेरे दादा ने जगह बनाई हुई थी, दो तीन कमरे, और काफ़ी जगह थी, आधी कनाल थी, तो वो लोग आके वहाँ रहते थे।
ठीक है जी, हम्म। हम्म, नहर किनारे ही।
ना हमारे घर के पास ही उनमें जगह बनाई हुई थी, तो रोटी पानी सब हमारे घर से ही खाते थे।
अच्छा, घर पे। मतलब ये वो लोग थे जिनको उस पार जाना था और रात को नहीं गई बेड़ी तो ये रुक जाते थे।
हाँ हाँ, नहीं जा सके बेड़ी, या शाम को उतरे तो आगे नहीं जा सकते थे, क्योंकि जाना तो लोगों ने ज़्यादा पैदल होता था।
वाह। हम्म। हम्म। हम्म।
उस वक्त तो कोई ऐसी साधन नहीं थे।
जी।
तो मकान भी बढ़िया थे, उन एक तरह से डेरा कह देते थे, चेला राम का डेरा कहते थे।
जी।
वो तीन चार कमरे तो उसमें थे, आधी एक कनाल खाली जगह थी, भाई गर्मी में सोना है, चार पाइयाँ बिछाई और सो गए।
हम्म। ठीक है। ठीक है।
और जो घर के थे उसमें भी छः सात कमरे थे, डंगरों का था, तो इस तरह था।
हम्म। हम्म।
और वो हैं श्री मास्टर रामचंद्र जी, हालांकि उनका नाम रामचंद्र है लेकिन मास्टर के नाम से वो पूरे आसपास के एरिया में मशहूर हैं। वो भी हमें छोड़ के चले गए हैं। ये दोनों बुज़ुर्गों को मैंने एक ही हफ्ते में रिकॉर्ड किया था और दोनों मेरे kurukshetra से ही हैं। ये भी चले गए और दे गए अपनी यादें। इस वीडियो को जब रिकॉर्ड कर रहा था तो आ, बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि ये इतनी जल्दी चले जाएंगे, क्योंकि शारीरिक तौर पर स्वस्थ, मानसिक तौर पर स्वस्थ, लेकिन इस डेढ़ साल के अंतराल में ही अचानक से ऐसा क्या हो रहा है हमारे बुज़ुर्गों के साथ कि वो एक के बाद एक जा रहे हैं। इनके साथ बात करते करते कुछ ऐसी भी बातें थी जो इन्हें पसंद नहीं थी मेरी और मुझे पसंद नहीं थी इनकी। हालांकि ये वो वक्त नहीं है बताने का, लेकिन कहते हैं ना, जब व्यक्ति चला जाता है तो हमें उसकी अच्छी और बुरी सब बातें याद आती हैं। ये राष्ट्र प्रेमी, देश प्रेमी, सनातन धर्म को मानने वाले और कट्टर हिंदू जिसे कह सकते हैं। और मेरे सवालों में जब वो बात आती थी कि मैं पाकिस्तान की आवाम को पूछूंगा आपका एरिया, तो इन्हें ये होता था कि क्यों, वहाँ से तो हम लोग आ गए, हम छोड़ आए, क्यों हम याद करें। तो मेरे साथ तो कई तरह के रंग हैं, कई तरह के बुज़ुर्ग मिलते हैं, हर तरह की बातें होती हैं और वो बातें जब ये चले जाते हैं तो बहुत याद आती है। तो हमारे बाबूजी श्री रामचंद्र जी, जिन्हें पूरा एरिया, पूरा मोहल्ला मास्टर जी के नाम से जानता है, क्योंकि उन्होंने अपना आ, सारा टाइम, सारी ज़िंदगी एजुकेशन को दे दी और वो हमें छोड़ के चले गए हैं। उनकी भी कुछ झलकियाँ हैं, कुछ यादें हैं। तो एक के बाद एक जिस तरह से ये बुज़ुर्ग हमें छोड़ के जाते जा रहे हैं और मेरे को एक दायित्व, एक एक ज़िम्मेदारी सी निभानी पड़ती है उनके बारे में, ये शोक भरा संदेश आप लोगों को बताना पड़ता है कि हमारे ये बुज़ुर्ग चले गए। तो दिल अंदर से वो होता है कि यार ये क्या हो रहा है, लेकिन विधि का विधान, सब लोग चले जाते हैं और सबको जाना है।
तो बस इस वीडियो में इतना ही इतला करना था कि हमारे दो बुज़ुर्गवार हमें छोड़कर चले गए हैं। आप अपने घरों में अपने बुज़ुर्गों के साथ रहें, उनसे बातें करें, उनकी बातों को रिकॉर्ड करें, क्योंकि कल को जब वो नहीं रहेंगे, भगवान ना करे, तो आपको वो सारी बातें ही याद आएंगी। और तब जब आप मुझसे बहुत दूर हैं, केशु आपके पास नहीं पहुंच सकता, तो ये जिम्मेदारी आपकी बनती है कि आप अपने बुज़ुर्गों को रिकॉर्ड कर लें बस। और हाँ, सर्दी बहुत ज़्यादा हो रही है, इसलिए आप उनका और अपना बहुत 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 ख्याल रखें। शुक्रिया।